वागर्थाविव संपृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। ओम शांति शांति शांति। आज फिर सभी लोगों को प्रणाम करते हुए मैं अपने व्याख्यान की शुरुआत करूं, इसके पहले मैं कुछ और बातें, कुछ लोगों का आभार मान लूं। शुरुआत में ही मैंने नूतन जी से एक चीज़ को कंफर्म किया था, तो उनका आभार मानना था। Poetry is twice removed from reality, Plato, ये मैं जानता तो था लेकिन मुझे संदेह था, तो नूतन जी से हमने इसको कंफर्म कर लिया था। और वो बड़ी अच्छी विदुषी हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। भाषा भवन में वो कार्यरत हैं अंग्रेजी विभाग की। तो एक तो उनका आभार मानना हुआ, और दूसरा, बोलते समय मैंने पोएट्री की परिभाषा उसी दिन पोएट्री की परिभाषा बताते समय मैंने गलत परिभाषा बता दी थी वर्ड्सवर्थ की। उसमें थाट हमने बोला था, रंजना जी ने कहा poetry is the spontaneous overflow of powerful feeling in tranquillity, ये सही है। तो उन्होंने हमको सुधार दिया था, मैं उनको बहुत बहुत उन, उनका आभार मानता हूँ। और कल मधुसूदन भाई ने आ, कुछ सुझाव दिए। देखिए, सुनने वालों को पता चलता है कि आ, किस तरह से <clears throat> चीज़ें संप्रेषित होती हैं, या वो पा पा रहे हैं कि नहीं, वो ग्रहण कर पा रहे हैं कि नहीं, ये उन्हें पता होता है। तो उनका प्रतिभाव लेना बहुत आवश्यक होता है। आ, मैंने फ़ोन नहीं किया था, उन्होंने ही सामने से फ़ोन किया था, और बड़े अच्छे मित्र हैं, हमारे पुराने मित्र हैं, हम लोग साथ में रहते थे। उन्होंने कहा कि थोड़ा धीमे रहिए, धीमे धीमे चलिए, मतलब बहुत तेज़ चलने पर हमें दौड़ना पड़ता है आपके साथ में, तो ये तो अब होगा, मैं थोड़ा धीरे रखूँगा। और कैमरे की तरफ देखने के लिए कहा उन्होंने। अब कैमरे की तरफ देखने में क्या होता है कि हमको आदत नहीं है कैमरे के सामने रहने की, इसलिए ऐसी गलती हो जाती है, पर मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी आँख कैमरे के सामने रहे। तो ये तो हुई बात। अब विषय पर आते हैं। विषय में कल हमने जैसा कि बताया था कि काव्य के तीन भेद मम्मटाचार्य ने किए हैं, उत्तम, मध्यम और अधम। उत्तम काव्य की परिभाषा उन्होंने सीधे बतानी शुरू कर दी और कहा कि इदम उत्तमम अतिशायिनी व्यंग्य वाच्यात ध्वनिर्बुधैः कथितः, ये उन्होंने कहा। सही बात है। तो <clears throat> अब उन्होंने उत्तम काव्य की परिभाषा उसको बताई जिसमें ध्वनि की प्रधानता हो, ध्वनि चमत्कार युक्त हो और ध्वन्यार्थ या व्यंग्यार्थ ही कार्यकारी हो, इसलिए उस काव्य को उन्होंने उत्तम काव्य कहा। आ, कहा उन्होंने इदमिति काव्यम और बुधैः वैयाकरणैः प्रधानभूत स्फोट रूप व्यंग्य व्यंजकस्य शब्दस्य ध्वनिरिति व्यवहारः कृतः, ये बात कही। कल हमने इसको देखा भी था, अर्थ भी किया था। मुझे यहाँ पर एक एक दो बातें कहनी है। देखिए, यहाँ यहाँ पर उन्होंने बुद्ध शब्द से वैयाकरण अर्थ लिया है, यानी जो ज्ञानी है वो वैयाकरण है। ऐसा अलंकार शास्त्रियों को क्यों करना पड़ा? सवाल, एक प्रश्न उठता है। तो सबसे पहले तो उन्होंने स्फोटवाद जो वैयाकरण मतलब व्याकरण शास्त्र ने दिया, उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? तो व्याकरण जब, व्याकरण की तो लंबी परंपरा थी, आप जानते हैं, वेदों के, वेदों में भी, अथर्ववेद वगैरह में भी व्याकरण के तत्व आते हैं, और <clears throat> और शिक्षा के तत्व हैं, शिक्षा शास्त्र अलग ही शास्त्र है, पाणिनि शिक्षा है ही, और निरुक्त शास्त्र, ये सब की परंपरा लंबी थी। इन सब में पहले तो, और न्यायिक शब्द को अनित्य मानते हैं, तो न्याय न्यायशास्त्र की तो बात बाद में कहा कि व्याकरण शास्त्र की क्या आवश्यकता है। आप व्याकरण तो उसका लिख रहे हैं जो शब्द हैं, और शब्द तो अनित्य है, क्योंकि जो कहा जाता है तो बो, बोला जाता है तो वो तो अनित्य है। तो अनित्य का मतलब होता है कि सभी शब्द वाक्य में जब शब्दों का प्रयोग करते हैं तो शब्दों का प्रयोग करते इसमें बहुत सारे शब्द मिला करके एक वाक्य बनते हैं, ले और बहुत सारे वर्ण मिला करके एक एक शब्द बनता है। तो जब शब्दों में बहुत सारे वर्ण होते हैं तो उन सभी वर्णों का एक साथ उच्चारण होता नहीं है। तो जब एक साथ उच्चारण नहीं होता है तो उसी क्रम से वो सुनाई भी पड़ते हैं, जिस क्रम से वो क्रम से बोले जाते हैं। जैसे मान लीजिए किसी ने कमल बोला तो पहले वो क बोलेगा, बाद में म बोलेगा, बाद में ल बोलेगा। तो ये जैसे जैसे बोले जाते हैं वैसे वैसे सुने जाते हैं, और जैसे तरह जैसे ही सुने जाते हैं वैसे वो नष्ट होते जाते हैं। तो अंत में तो केवल ल ही रहता है, तो अंत में कुछ कुछ वो रहता ही नहीं, वो भी नष्ट हो जाता है। ऐसे में आप व्याकरण शास्त्र किसका लिखने जा रहे हैं, प्रश्न किया गया। तो व्याकरण शास्त्र में स्फोटवाद की स्थापना करनी पड़ी, स्फोटवाद की कल्पना करनी पड़ी। अब ये स्फोटवाद है क्या, पहले तो ये जाने। वही प्रधान, इसके लिए कहा उन्होंने कि प्रधानभूत स्फोट रूप व्यंग्य व्यंजकस्य शब्दस्य ध्वनि रीति व्यवहार करता। उसमें व्याकरण शास्त्र में उसको ध्वनि कहा गया स्फोट को। अब वो स्फोट है क्या, तो पहले तो स्फुट शब्द को ही समझें। स्फुट आप जानते हैं, आज की भाषा में अगर कहें तो स्फुट यानी फूटना, फूटना। तो फूटना, अब फूटना क्या है? अब स्फुट धातु है, उसमें घय प्रत्यय लगाते हैं। घय प्रत्यय लगा, लगा घय प्रत्यय का मतलब होता है अ, और पुगंत लघु पदस्य से स्फुट में जो उ है उसको गुण हो जाता है, और स्थानांतरतमा से उ को ओ हो गया, और ट में हमने अ जोड़ दिया, तो इस तरह से स्फोट होता है। उपधा में अगर लघु लघु स्वर है तो उसको गुण होता है, इत और णित प्रत्यय लगने पर। ये पाणिनि की व्याख्या है और व्यवस्था है। तो इस तरह से स्फोटवाद, अब स्फोट शब्द बना। स्फोट का मतलब कि फूटने का भाव, वो भाववाचक संज्ञा बनाता है स्फोट। और वाद तो आपने बाद में जोड़ दिया सिद्धांत के नाम पर। तो <clears throat> इस तरह से स्फोट बना। अब जब आदमी कोई भी शब्द सीखता है तो वह पूरे शब्द को सीखता है, यानी पूरे शब्द के आधार पर उसके अर्थ को जोड़ करके उसको सीखता है कि भाई ये पूरा का पूरा शब्द है और पूरे शब्द का ये अर्थ है। लेकिन जब कोई व्यक्ति बोलता है और जब कोई उसको सुनता है तो उसमें एक क्रम होता है। क्रम होता है, जैसे मान लीजिए कोई कमल शब्द बोले तो कमल बोलता है तो पहले वो कम, क बोलेगा, उसमें अ जुड़ा हुआ है तो क, अ, म, अ, ल, अ, इस तरह से बोला जाता है। अब अ तो उच्चारणार्थ है इसलिए, और कम, कमल की पूर्ति स्वर से ही होती है, तो इस तरह से कमल शब्द पूरा हुआ। अब जब एक क्रम से बोला गया तो उसी क्रम से सुना भी गया। नियम यह है कि जब पहला अक्षर बोला गया क और उसके बाद दूसरा अक्षर बोला जाता है, उस समय तक क जो है हम नष्ट तो नहीं कहेंगे क्योंकि नष्ट होता भी नहीं है, वो आकाश में चला जाता है, आकाश का विषय हो जाता है, इसलिए वो क आकाश में चला गया। फिर बाद में जब म बोला जाता है और म बोलने के बाद जब ल बोला जाता है तो म जो है म भी आकाश में चला गया गया। तो कमल शब्द का अर्थ समझते समय केवल ल ही रहता है श्रोता के पास में। अब ऐसे में ल का अर्थ तो पूरा कोई कमल समझेगा नहीं, क्योंकि ल का अर्थ कमल होता भी नहीं है, वो तो पूरे कमल का अर्थ फूल के रूप में हम समझते हैं। अब ऐसी स्थिति में बोली गई ध्वनि या बोला गया शब्द, बोले गए अक्षर कमल का वाचक कैसे हो सकते हैं, कमल फूल का वाचक कैसे हो सकते हैं? समस्या। अब इस समस्या का समाधान <clears throat> व्याकरण शास्त्र में किया गया स्फोटवाद के रूप में। देखिए, उन्होंने ये बताया और सच्चाई भी है कि जब कमल शब्द में क बोला गया और क बोलने के बाद जब म बोला जाता है तो क ये सही है कि आकाश का विषय बन जाता है, लेकिन कान का एक बार विषय, कोई भी ध्वनि कान का एक ही बार विषय बनती है, दो दो बार उसको नहीं सुना जा सकता है। एक बार बोली गई ध्वनि एक ही बार सुनाई पड़ती है। तो क जब बोला गया, क सुना गया, तो क सुने जाने के बाद वह आकाश का विषय बन जाती है, आकाश में चली जाती है, लेकिन वह क ध्वनि हमारे मस्तिष्क में अपना संस्कार छोड़ जाती है। ध्यान रखेंगे इस बात का, अपना संस्कार छोड़ जाती है। उसी तरह से जब म बोला जाता है और म के बाद जब ल बोला बोला जाता है तो म भी आकाश में चला जाता है और वह अपना, लेकिन वह अपना संस्कार छोड़ जाता है। और ल जब बोलते हैं तो उस समय ये दोनों के संस्कार, क और म के संस्कार हमारे मन में तो रहते ही हैं, तो अंत में ये दोनों ही ल के साथ उपस्थित हो जाते हैं याद शक्ति के माध्यम से। ध्यान रखें, स्मरण शक्ति भी तो हमारा एक गुण है, तो स्मरण शक्ति के आधार पर या उसकी उस शक्ति से ये जो आकाश में चले गए हैं, गई हैं ध्वनियाँ क और म, वो ल के साथ उपस्थित होकर के एक साथ उपस्थित होती हैं हमारे मस्तिष्क में। तो हमारे मस्तिष्क में ये तीनों एक साथ प्रकट होती हैं या उपस्थित होती हैं। उस प्रकट होने की प्रक्रिया को ही, उस प्रकट होने की घटना को ही स्फोट कहा जाता है। आप जानते हैं ना, स्फोट का मतलब फूटना, यानी कोई चीज़ अंदर है उसको आपने तोड़ा तो अंदर से कोई चीज़ निकली जिसको हम फोड़ना कहते हैं। तो ये फोड़ना जो है <clears throat> उस फोड़ने को ही स्फोट कहा जाता है। ठीक है, अब यही स्फोट, अब इसमें आपने ध्यान दिया कि बोली गई ध्वनि का अर्थ हम नहीं समझते हैं। संस्कार से उपस्थित, मस्तिष्क में जो संस्कार से उपस्थित जो शब्द होता है, क्योंकि हम ना, हमने तो पूरे कमल का अर्थ फूल के रूप में सीखा था। ठीक है, अब पूरा पूरा कमल एक साथ तो बोला नहीं गया, तो जब पूरा कमल एक साथ बोला नहीं गया तो एक साथ सुना भी नहीं गया, तो जब सुना नहीं गया तो अर्थ कैसे आया? तो अर्थ इस रूप में आया कि सुनी गई ध्वनि का संस्कार हमारे मस्तिष्क में था, जो अंत में, अंतिम अक्षर बोलने के समय एक साथ वो याद शक्ति के आधार पर, स्मरण शक्ति के आधार पर हमारे मस्तिष्क में एक साथ प्रकट हो जाते हैं। उस प्रकट होने की प्रक्रिया को ही स्फोटवाद कहा जाता है। तो इस तरह से आपने देखा कि बोली गई ध्वनि का अर्थ हमने पुष्प नहीं लिया, बोले गए कमल का अर्थ हमने पुष्प नहीं लिया, हमने तो संस्कार रूप में पड़े हुए उस शब्द को जो कि एक साथ उपस्थित हुआ है उस कमल शब्द का अर्थ किया, यानी बोली गई ध्वनि गौण हो गई। ठीक है, और संस्कार से प्रकट हुई ध्वनि या प्रकट हुआ शब्द का जो शब्द है उस शब्द का हमने अर्थ किया। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, बोली गई ध्वनि गौण हो गई और संस्कार से प्राप्त हु, हु, हुआ शब्द हमारे लिए अर्थ का वाचक हो गया। ठीक है, तो ये है स्फोटवाद। आप अब जानते हैं न्यायिक जो कहते हैं कि ध्वनि जो है नष्ट हो जाती है एक बार कहने पर, नष्ट नहीं होती है, आकाश का विषय बन जाती है। अगर वो आकाश का विषय नहीं बनती मान लीजिए, तो आज जो दूरदर्शन हम देख रहे हैं, कहाँ की आवाज़ कहाँ चली जाती है, ये माध्यम भी जिसके माध्यम से हम आप लोगों तक पहुँचे हुए हैं, यह अभी कैसे संभव होता अगर आकाश, अगर, अगर आ, आकाश में ये चीज़ें स्थिर नहीं रहती तो।
कहा जाता है, लोग कहते हैं, मेरे पास इसका कोई प्रमाण नहीं है, पर लोग कहते हैं कि अगर रेडियो और टीवी वगैरह में फ्रीक्वेंसी महावीर स्वामी या महा भूतकाल के महापुरुषों की वाणी की फ्रीक्वेंसी हम पकड़ लें तो उनकी वाणी अभी भी इस वायुमंडल में गूंज रही है और हम उसे पकड़ सकते हैं, हम उसे जान सकते हैं, पर हमारे पास कोई दूसरा साधन नहीं है, वो फ्रीक्वेंसी हमें मालूम नहीं है, न तो फ्रीक्वेंसी मालूम हो तो हम उनकी बातें अभी भी सुन सकते हैं, उनके उपदेश अभी भी सुन सकते हैं। आप जानते हैं, हमारी आवाज़, हम <clears throat> हम जो आवाज़ करते हैं, ध्वनि करते हैं, वह ध्वनि अगर हवा न हो तो दूसरे तक पहुंचेगी ही नहीं। अंतरिक्ष में आप जानते हैं, अंतरिक्ष में जाने वाले लोग बातचीत नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ध्वनि वहाँ हवा नहीं है, हवा नहीं है तो बातचीत नहीं हो सकती है। ऐसी स्थिति में हम समझते हैं कि हवा जो है ध्वनि का वाहक है। ठीक है, तो अब देखिए, अब जो हम कमल शब्द का अर्थ जान लेते हैं, वह कमल शब्द वह कमल शब्द जो है संस्कार जन्य मस्तिष्क में प्रकट हुआ शब्द है, न कि सुना हुआ शब्द और नहीं न कि बोला हुआ शब्द। इस तरह से स्फोटवाद आता है। अब प्रश्न ये है कि अगर अगर यही यही सही है तो फिर ये, ये इसमें ये काव्यशास्त्र में उसका क्या उपयोग है, काव्यशास्त्र में उसकी क्या उपयोगिता है? ठीक है, तो अब आप देखिए कि यहाँ तो आपने देख लिया ना कि जो बोली गई ध्वनि है वह अर्थ का वाचक नहीं है, वह उस बोली गई ध्वनि से जो वही ध्वनि जो सुनी गई है वह तो ठीक है, सुन करके अपने अपने स्थान पर चली गई। हमारे लिए अर्थ का वाचक तो वह शब्द होता है जो हमारे मस्तिष्क में संस्कार के रूप में पड़ा हुआ है और याद शक्ति के माध्यम से हमारे मस्तिष्क में प्रकट होता है और तब हम जाकर समझ समझते हैं। तो इसमें आप देखते हैं कि बोली गई ध्वनि गौण हो जाती है या उपसर्जन, उसको कहा जाए उपसर्जन या शांत होना, शांत हो जाती है। और दूसरी दूसरी चीज़ जो संस्कार से के माध्यम से उत्पन्न हुई है वो हमारे लिए अर्थ का वाचक बनती है। तो यहाँ पर एक चीज़ का गौण होना, दूसरे का प्रकट होना। ध्वनि में भी ऐसा ही होता है। आप ध्वनि का भी की परिभाषा आप देखें तो आनंद वर्धनाचार्य ने बताया है, <clears throat> यत्रार्थः शब्दो वा तमर्थम उपसर्जनीकृत स्वार्थौ व्यंक्तः काव्य विशेषः स ध्वनिरिति बुधैः स ध्वनिरिति सूरिभिः कथितः। ठीक है, ये बात उन्होंने कही आनंद वर्धन ने, और उसी को एक लाइन में, उसी को एक लाइन में मम्मटाचार्य ने यहाँ कहा, इदम उत्तमम अतिशायिनी व्यंग्ये वाच्यात ध्वनिर्बुधैः कथितः। अब दोनों की परिभाषा की व्याख्या अलग-अलग हो सकती है, लेकिन तात्पर्य तो एक ही है कि जिसमें वाच्यार्थ या मुख्यार्थ गौण हो जाए, ठीक है, और व्यंग्यार्थ अतिशायी हो। देखिए, व्यंग्यार्थ अतिशायी होने के दो मतलब हैं, एक तो वही चमत्कार युक्त हो एक, और दूसरा वही क्रियाकारी भी हो, यानी उस व्यंग्यार्थ के अनुसार ही कार्य किया जाए। जैसे आचार्य तपोवन में पढ़ा रहे हैं अपने शिष्यों को, सायं संध्या हो गई तो उन्होंने कहा गतः अस्तम अर्कः, तो शिष्य सारे सुने और वे संध्याकालीन कार्य में लग लग गए, ठीक है। तो गतः अस्तम अर्कः, ये तो सूचित किया, ये तो, ये तो एक बात कही गई, सूचना दी गई कि भाई सूर्य अस्त हो गया। तो सूर्य अस्त होने का ये मतलब तो नहीं था कि आप काम करने लगिए, वो कोई वाच्यार्थ तो नहीं था, वह व्यंग्यार्थ था। तो कहना यह है कि जो बोला जा, जो मुख्यार्थ होता है वो शांत हो जाता है, वो उपसर, उसका उपसर्जन हो जाता है, और जो व्यंग्यार्थ होता है वही अतिशायी होता है। यानी आचार्य ये कहना चाहते हैं कि भाई संध्या सूरज डूब गया तो संध्याकालीन जितने भी कार्य हैं वो किए किए जाएं, आप लोग करना शुरू कर दीजिए, और उसी व्यंग्यार्थ के अनुसार ही सारे शिष्य अपने अपने काम में लग जाते हैं। तो कहना यह है कि जो अतिशायी इसमें कहा है चमत्कार युक्त, तो चमत्कार युक्त के दो अर्थ हैं, समझ, समझते रहिए कि वही क्रियाकारी भी होता है, उसी के अनुसार कार्य होता है। ये हमने एक उदाहरण दिया, ऐसे तो बहुत सारे उदाहरण होते हैं, हम सभी उदाहरणों में जाने की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से स्फोटवाद है, कह रहे हैं कि प्रधानभूत स्फोट व्यंग्य व्यंजकस्य, यानी प्रधानभूत जो मुख्य है वह स्फोट रूप, ठीक है ना, व्याकरण में तो स्फोट रूप ही है, तो स्फोट रूप जो व्यंग्य व्यंजक यानी व्यंग्य को व्यंजित करने वाला शब्द है, उस शब्द को ध्वनि, शब्द को ध्वनि इति व्यवहारः कृतः, उस शब्द को ध्वनि नाम से व्यवहार किया गया वैयाकरणों के द्वारा, ठीक है, वैयाकरणों के द्वारा। अब यहाँ पर वैयाकरण को उस शब्द को जो कि स्फोटक है, स्फोट रूप है, उसी को अभी मैंने बताया ना, जैसे कमल है तो कमल स्फोट है, और स्फोट है इसलिए ध्वनि है, ध्यान रखिए कमल शब्द जो है ध्वनि इसलिए है क्योंकि स्फोट रूप है, और स्फोट ही बिना स्फोट के कोई भी शब्द का व्यवहार नहीं किया जा सकता है, ये अवश्यंभावी है। तो व्याकरण शास्त्र में इस बात की स्थापना कर दी गई है, इसलिए ध्यान रखें कि हर शब्द जिसका व्यवहार किया जाता है वह ध्वनि भी है। अब हम थोड़ा ध्यान, थोड़ा भूतकाल में भी चलें और भी आचार्यों को देखने के लिए। मेरे पास महाभाष्य है, महाभाष्यकार ने शब्द को ध्वनि कहा।
ठीक है, लेकिन उसके पहले उन्होंने एक प्रश्न उठाया। प्रथम आहनिक में ही ये बात है, मेरे पास सामने ही वो ग्रंथ है। कह रहे हैं कि गौ अथ गौरित्यत्र कह शब्द। अरे भाई, गौ शब्द जब कहते हैं तो ये शब्द का मतलब क्या है, क्या शब्द कैसा है या क्या है? फिर खुद ही प्रश्न खड़ा करते हैं। प्रश्न ये करते हैं, किम यत् तत् सासना लांगूल ककुद विषाण अर्थ रूपम सशब्द। क्या शब्द वह है जो सासना, जो गाय का गले के नीचे होता है ना, वो लांगूल पूंछ, ककुद कंधे पर जो होता है वो, खुर यानी उसका खुर पैर का, और विषाण यानी सिंह, क्या इन सब को हम शब्द कहें? गौ शब्द से को समझें, गौ शब्द से क्या ये मतलब होता है उसका जो सासना है, उसका जो लांगूल है, जो उसका ककुद है, खुर है? तो जवाब है, जो उत्तर है, कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, वो नहीं है। द्रव्यम नाम, वो कहते हैं, वो तो द्रव्य है, उसको द्रव्य कहेंगे, उसको गौ नहीं कहेंगे। फिर दूसरा प्रश्न करते हैं, यत तरहि तद इंगितम चेष्टितम निमिषितम सशब्द। क्या जो गाय इधर से उधर चेष्टाएं करती है, गाय आंख इधर से उधर फटकाती है, कान फड़काती है, जो चेष्टाएं करती है, पूंछ हिलाती है वगैरह वगैरह, चलती है वगैरह वगैरह, तो कह रहे हैं कि नहीं, वो भी, उसको भी गौ नहीं कहेंगे, उसको भी गौ न इत्याह, वो, उसकी, उसकी चेष्टाओं को भी हम गौ शब्द नहीं कह सकते हैं, क्योंकि वो तो क्रिया नाम सा, वो तो क्रिया है। फिर कहते हैं क्या यत्तर्हि तत्शुल्को नीलः कपिलः कपोतः इति सशब्द, क्या वो जो उसका रंग है, नील कपोत शु-, शुक्ल कपोत वगैरह जो रंग है, क्या वो गौ शब्द है? तो कह रहे, कह रहे हैं कि नहीं, न इत्याह गुणो नाम सा, गुणो नाम सा, वो, वो तो गुण है उसका, इससे तो भेद किया जाता है, इसलिए वो गुण हुआ। फिर आगे प्रश्न करते हैं, यत् तर्हि तद भिन्नेषु अभिन्नम छिन्नेषु अछिन्नम सामान्य भूतम सशब्द, तो क्या वह गौ शब्द है जो भिन्न होने पर भी अभिन्न हो और छिन्न होने पर भी अछिन्न हो, जो सामान्य भूत है गौ शब्द, यानी यहाँ जाति से मतलब है, तो क्या उसको हम गौ शब्द कहते हैं? तो कह रहे हैं नहीं, आकृतिर नाम सा, वो तो आकृति है, आकृति मतलब जाति, वो तो जाति है। तो कस तरही शब्द, तो कह रहे हैं देखिए, ये न उच्चारितेन सासना लांगूल ककुद खुर विषाणी नाम संप्रत्ययो भवति स शब्द। कह रहे हैं कि जिसके उच्च-, जिसका उच्चारण करने से सासना, लांगूल, <clears throat> ककुद, खुर, विषाण, इन सब के, इन सब अंगों वाले उस जीव का बोध होता है, ठीक है, विषाणी नाम संप्रत्यय, यानी इन इन सब अंगों वाले उस विषाण, उस जो जीव है, जो गौ शब्द है, उस गौ शब्द का जो ज्ञान होता है, उस शब्द को हम गौ कहते हैं। तो इस तरह से उन्होंने गौ शब्द को <clears throat> बताया। तो अब अब शब्द की तो बात कह दी, फिर आगे कहते हैं कि अथवा विकल्प, दूसरा विकल्प देते हैं, अथवा प्रतीत पदार्थ को लोके भवति, लोके ध्वनि शब्द इत्युच्यते। अथवा तो पदार्थ का बोध कराने वाली जो ध्वनि है, उस ध्वनि को शब्द कहा जाता है। ध्यान रखें कि पदार्थ का बोध कराने वाली जो ध्वनि है, उस ध्वनि को आप शब्द कहिए। तद यथा, उसके बाद फिर कहते हैं कि भाई शब्दम माँ कुरु, भाई शब्द मत करो, यानी आवाज मत करो, ध्वनि मत करो। तो वहां शब्द आता है शब्दम माँ कार्षी ही, भाई शब्द मत करना। तो इस तरह से वो जो है शब्द शब्द को ध्वनि का पर्यायवाचक, पर्यायवाची शब्द मान करके यहाँ रखा गया है, बताया गया है। तस्मात् ध्वनि ही शब्द है, इसलिए कह रहे हैं कि भाई ध्वनि ही शब्द है। तो शब्द को ध्वनि कहिए, ध्वनि। तो अब ये बात वहाँ पर कही, भाई शब्द को ही ध्वनि या ध्वनि को ही शब्द कहें, तो <clears throat> ये तो हो गया। यहाँ पर स्फोटवाद में जो अपेक्षित ध्वनि है वो, और काव्यशास्त्र में जो ध्वनि है वो, उन दोनों का ही महा ये इस महाभाष्य से बोध नहीं हो पाया। यहाँ तो एक उच्चारण, किसी ने कोई उच्चारण की तो वो ध्वनि है, इसलिए उसको शब्द भी कह दिया। भाई आपने शब्द का उच्चारण किया, वही ध्वनि है, और उससे वाक्य बोध हुआ, क्रियाकारी हो गया, तो आपने उसको ध्वनि कहा, उसी को शब्द कहा। यहाँ तो उन्होंने शब्द की व्याख्या की है, शब्द ध्वनि की व्याख्या नहीं की है। शब्द को, ध्वनि को उन्होंने शब्द कहा, ध्यान रखेंगे, यहाँ दोनों में अंतर है। ध्वनि को शब्द कहा गया है, हम तो ढूंढ रहे हैं कि ध्वनि की परिभाषा क्या है। तो ध्वनि की परिभाषा उसके बाद व्याकरण शास्त्र में वाक्यपदीय कार्य भर्तृहरि ने दी है, जिसको हम देखेंगे। तो उसमें उन्होंने लिखा है, हाँ, पूर्व, देखिए कह रहे हैं, पूर्व पूर्व पदानुभव जनित संस्कार सहकृत अंत्यपद श्रवण। यह स्फोटवाद के लिए उन्होंने ये बात बताई है कि भाई स्फोटवाद पूर्व पूर्व वर्ण के श्रवण से, ठीक है ना, पूर्व पूर्व वर्ण, पूर्व पूर्व पद के अनुभव से जनित, जनित यानी उत्पन्न या बने हुए संस्कार सहकृत, ठीक है, उस संस्कारों से सहकृत यानी उसके साथ रहते हुए या उनके सहकार से युक्त अंत्य पद श्रवण, अंतिम पद के श्रवण के साथ उन पूर्व पूर्व पदों के संस्कार से उत्पन्न जो शब्द का आकार बनता है, जो कि हमारे मस्तिष्क में एक साथ उपस्थित होता है, प्रकट होता है, उसको हम स्फोट कहते हैं। ये बात भर्तृहरि ने बताई है और वही स्फोटवाद है। उन्होंने स्पष्ट व्याख्या उन्होंने की है, दूसरे किसी ने नहीं की है। महाभाष्य को हमने इसलिए कोट किया कि इसलिए कोट किया कि शब्द को ध्वनि के रूप में भी माना गया है, तो इसलिए उसको थोड़ा शब्द के साथ ध्वनि का क्या तालमेल है हमें समझना चाहिए। किसी को इस, इस तरह की शंका शंका या जिज्ञासा हो सकती है, इसलिए हमने उसको कोट कर दिया। तो इस तरह से उत्तम काव्य की व्याख्या उन्होंने की। अब उत्तम काव्य की व्याख्या करने करते हुए उन्होंने स्फोटवाद की भी चर्चा कर दी। तो चर्चा कर दी इसलिए यहाँ पर उसका उल्लेख करना आवश्यक था। आप लोग अगर और भी जिज्ञासा होगी तो बाद में हमको बताएंगे, मैं स्पष्ट और भी कर दूंगा। लेकिन इतनी ही बात है कि जो अब देखिए, ये हमने कमल कमल की तो बात कह दी, तो वो तो पद स्फोट है, क्योंकि पद के पद का वहाँ स्फोटन हो रहा है। वाक्य स्फोट भी होता है। अब उसी तरह से हम जल्दी से वाक्य बोल देते हैं, रामः गच्छति ऐसा करके, तो रामः गच्छति में दो शब्द तो आ गया। अब वो दो शब्द मिलकर के एक वाक्य बनाते हैं, तो इसमें भी वही प्रक्रिया लागू पड़ती है। एक शब्द आपने बोला वो चला गया, फिर दूसरा शब्द बोला, दूसरा शब्द बोलने के बाद वो, वो पहले वाले शब्द भी याद शक्ति के आधार पर आ जाते हैं, संस्कार के रूप में हमारे मन में उपस्थित हो जाते हैं, और तब हम वाक्य का अर्थ करते हैं। वाक्य का अर्थ विषय पर और भी आगे चर्चा होगी। अब यहाँ पर स्फोट के लिए पदस्फोट और वाक्य स्फोट, ये दो की कल्पना की गई है, बात कही गई है, क्योंकि स्फोट के मामले में ये दो ही लागू पड़ते हैं। बाकी तो आप एक पूरा पैराग्राफ लिखिए तो उसमें भी लागू करना चाहे, लेकिन वो संभव नहीं है और वो है भी नहीं। <clears throat> ध्वनि में वो बात आएगी, ध्यान रखें, ध्वनि में, क्योंकि पूरा काव्य जो है ध्वनियात्मक होगा। कई बार क्या है, एक श्लोक ध्वनि से भरा होता है, एक कई बार एक पूरा पैराग्राफ ध्वनि से भरा होता है, कई बार पूरा ग्रंथ ध्वनि से भरा होता है। रामायण और महाभारत इसके लिए उदाहरण है, ठीक है। तो इन सब की चर्चा ध्वनि के ध्वनि के प्रकरण में हम लोग करेंगे, लेकिन आज तो बस इतना ही कि ध्वनि ये ध्वनि काव्य उत्तम काव्य है, और ये बात जा, जानते हुए हम लोगों ने स्फोटवाद को पर थोड़ा प्रकाश डाला। मैं ये दावा नहीं कर रहा हूँ कि हमने पूरा कर दिया है, और भी जिज्ञासाएं हो सकती हैं, कोई पूछेगा तो और हम बताएंगे, इसलिए। लेकिन हमारी ओर से तब आज इतना ही हम रखते हैं, आगे हम चलते हैं, ठीक है।
तो <clears throat> काव्य ने कहा, सॉरी मम्मटाचार्य ने कहा कि व्यंग्य के अतिशायी होने पर वाच्य की, वाच्यार्थ की अपेक्षा, वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ के अतिशायी होने पर जिस काव्य की स्थिति बनती है उसमें होने पर जो अतिशायीपना है या, या, या जो व्यंग्य का अतिशायी होना है उसी व्यंग्य को हम ध्वनि कहा जा ध्वनि कहा जाता है और उस काव्य को ध्वनि काव्य कहा जाता है और वह ध्वनि काव्य ही ये है, उत्तम काव्य है। इस बात की स्थापना उन्होंने कही। अब ये कहने पर अब आगे देखिए, इसमें आगे और भी बातें चली। ध्वनिकारों ने कहा तो दिया, व्यवहार कर दिया, भाई शब्द को ध्वनि कह दिया, स्फोट से प्राप्त जो शब्द है उसको ध्वनि कहा। उसके बाद कह रहे हैं कि भाई ततः तन मतानुसार भी अन्यैरपि। अब उन्होंने व्यवहार करना शुरू कर दिया, भाई शब्द ध्वनि है। तो उसके बाद उनके मत का अनुसरण करने वाले लोगों के द्वारा भी, ठीक है, ध्यान रखिए, उनके मतों का अनुसरण कर, अब यहाँ पर क्या था, आनंद वर्धनाचार्य के पास मजबूरी थी, दूसरा कोई उनके पास उनकी पैरिटी नहीं मिल रही थी, मतलब उसका कोई जोड़ा हो कि चलो भाई किसके, किसको हम आधार बनाएं, तो व्याकरण शास्त्र का वही स्फोटवाद उनको आधार के रूप में मिल गया। इसलिए अलंकार शास्त्री व्याकरण को यानी व्याकरण शास्त्र को का अनुसरण करना शुरू कर दिए। इसीलिए व्याकरण शास्त्र को जानने वाले लोगों को उन्होंने बुद्ध कहा। बुद्ध इसलिए कहा कि भाई वो हमारे काम के हैं, इसलिए ज्ञानी हैं। बाकी तो ऐसा नहीं है कि मीमांसा शास्त्र में बुद्धि की जरूरत नहीं है या मीमांसा शास्त्री बुद्धिशाली नहीं है, और और भी अन्य अन्य न्याय न्याय शास्त्र है, वेदांत है, वो बहुत सारे विषय हैं, सबको बुद्ध कहा जाना चाहिए था। लेकिन आनंद वर्धनाचार्य के लिए व्याकरण काम के थे, इसलिए व्याकरण को उन्होंने बुद्ध कह दिया। ये बात इतनी ही सी है और अधिक कोई इसमें बात नहीं है। तो इसलिए उन्होंने व्याकरण शास्त्र के स्फुटवाद का अनुसरण कर अनु अलंकार शास्त्रियों ने किया। तो उन्होंने भी, उन अलंकार शास्त्रियों ने भी, आनंद वर्धनाचार्य और उनके अनुयायी, उन लोगों ने भी न्यग्भावित वाच्य व्यंग्य व्यंजन क्षमस्य शब्दार्थ युगलस्य ध्वनि इति व्यवहार कृता। इसमें उतना उतना जोड़ लेना है, यहाँ पर वाकई उन्होंने पूरा कर दिया है मम्मटाचार्य ने। कह रहे हैं कि न्यक भाव, देखिए न्यक, न्यक शब्द है ना, तिरस्कार का वाचक है या उपेक्षा का वाचक है या उपशांत का वाचक है या गौण होने का वाचक है। न्यक वही आता है, न्यकारो ही अवयव यदा, या एक अव्यय है तो न्यक। अब न्यक भावित यानी जिसमें उसको गौण कर दिया गया हो या गौण हुआ, क्या? तो कहते वाच्य। वाच्य जिसमें गौण हो गया हो या शांत हो गया हो या उपसर्जन जिसका उपसर्जन हो गया हो, ऐसी स्थिति में व्यंग्य व्यंजन क्षमस्य, यानी व्यंग्यार्थ को, व्यंग्य यानी व्यंग्यार्थ व्यंग्यार्थ को व्यंजित करने की क्षमता वाले, व्यंजन क्षम लिखा है ना, तो व्यंग्यार्थ को व्यंजित करने की क्षमता वाले शब्दार्थ युगल, यानी शब्दार्थ युगल को भी व्याकरण शास्त्र के मत के अनुयायियों के द्वारा, अर्थात अलंकार शास्त्रियों के द्वारा ध्वनि कहा गया है। ध्वनि किसको कहा? तो कहें शब्दार्थ युगल को ध्वनि कहा, जो कि व्यंग्यार्थ को व्यंजित करने में सक्षम है। ठीक है, यानी वो व्यंग्यार्थ भी ध्वनि ही है। तो इस तरह से, लेकिन उसमें हुआ क्या है कि नेक भावित वाच्य, यानी वाच्यार्थ उसमें गौण हो गया है। ऐसी स्थिति, यानी जिसमें वाच्य गौण हो गया हो, ऐसे व्यंग्य को व्यंजित करने में सक्षम, व्यंजित करने में सक्षम शब्दार्थ युगल को ध्वनि कहा या व्यंग्य कहा या व्यंजक कहा। ठीक है, जब शब्द है तो व्यंजक है और अर्थ है तो व्यंग्य है। उस व्यंग्य को या उस व्यंग्य वाले अर्थ को हम अलंकार शास्त्री ध्वनि कहते हैं। ये बात उन्होंने स्थापित कर दी। ठीक है, तो अब हम आगे चलेंगे। अब उत्तम काव्य कहने को तो कह दिया कि भाई चलो व्यंग्य काव्य है तो उत्तम काव्य है, उसका उसका उदाहरण भी देना चाहिए। तो वही बहुत जाना समझा उदाहरण है, मुझे उसको कहने में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। कह रहे हैं यथा <clears throat> यथा यानी उदाहरण कह रहे हैं कि निशेष च्युत चंदन स्तन तटम निर्मृष्ट रागोधरो नेत्रे दूरम अनंजने पुलकिता तन्वी तवेयम तनुः मिथ्यावादिनी दूती बांधव जनस्य अज्ञात पीड़ा गमे वापिम स्नातुमितो गतासि न पुनस्तस्य अधमस्य अंतिकम। ये है। तो इसमें देखिए वाक्य तो बहुत सारे हैं, क्योंकि सब में भवती या अस्ति जोड़ करके बहुत सारे वाक्य बना बना सकते हैं आप। कह रहे हैं कि तुम्हारा स्तन तट निशेष च्युत चंदन है, यानी चंदन हट गया है स्तन तट से, होठ से लाली चली गई है, निर्मिष्ट रागोधरो, ये सब वाक्य एक एक वाक्य बन रहे हैं। नेत्रे दूरम अनंजने, यहाँ दूर का मतलब दूर, दूरी नहीं, अत्यंत, यानी तुम्हारे आंख में से अंजन एकदम चला गया है, खत्म हो गया है।
पुलकिता च तव इयम तनुः, पुलकिता तन्वी तव इयम तनुः। अब देखिए तन्वी और तनु, देखिए अब तनु शब्द का तन्वी होने के नाते ही तो तनु शब्द बनता है। इस इस काव्य में कितना बढ़िया है कि तनु का विशेषण तन्वी बना दिया। तन्वी यानी पतला, तनु यानी शरीर। अब वहाँ पर तन्वी, तनु का मतलब ही पतला शरीर होता है, तो उसमें विशेषण भी जुड़ा रहता है। तनु इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो पतला है, लेकिन उसका और विशेषण ऊपर से जोड़ दिया तन्वी, तन्वी तनु, तन्वी तनु किसका, तो तव इयम, यह तुम्हारी, यह तुम्हारा पतला शरीर, पुलकिता रोमांचित है। अब संबोधन आता आता है कि मिथ्यावादिनी है, झूठी, मिथ्यावादिनी है, झूठी, झूठ बोलने वाली दूती। अभी वो दूती थी, एक्चुअली इसकी दूती थी, और इस ये उसका उपयोग करती रही होगी, अब अपने प्रेमी के पास संदेश भेजने के रूप में उपयोग करती रही होगी। अब उस दूती ने अपना संबंध विकसित कर लिया उस उसके प्रेमी के साथ, ये बात है। तो कह रहे कि मिथ्यावाद झूठी दूती, बांधव जनस्य अज्ञात पीड़ा गमे। देखिए तीसरा विशेषण, दूसरा विशेषण बांधव जन यानी अपने जो मित्र है, बांधव जन है, उसके पीड़ा को, अपनी सखी की पीड़ा को नहीं जानने वाली, ठीक है, ऐसी तू कह रही है कि तू वापी में स्नान करने गई थी और तुम न पुनः, और तुम जो है उस अधम के पास नहीं गई थी, तुम ये कह रही हो। तो अब इतना कहने पर ऊपर बहुत सारी बातें तो, तो कह दी, बहुत सारे, ठीक है इतना। अब स्नान करने में भी ऊपर के सारे कारण लागू पड़ते हैं। स्नान करने में भी भाई स्तन तट में से चंदन हट जाएगा, होठ की लाली चली जाएगी, अंजन भी धुल जाएगा, रोमांच भी होगा क्योंकि नया नया आदमी नहाया रहता है तो ठंडी लगने के कारण रोमांच हुआ रहता है। तो ये सारी चीज़ें स्नान करने पर भी हैं, लागू होती हैं और उस अधम के पास जाने पर भी लागू पड़ती हैं। अब यहाँ पर फिर पता कैसे चले, कैसे कैसे आपको मालूम पड़ेगा कि जो कहने वाली है, जो वास्तविक प्रेमिका है, वह अपनी दूती को डांट रही है या उल्हाना दे रही है कि तुमने हमारे साथ धोखा किया, ये पता कैसे चलेगा, क्योंकि व्यंग्यार्थ तभी बनेगा। तो कह रहे हैं यहाँ कि अत्र तदंतिकम एव रंतुम गतासी, तुम जो कह रही हो कि मैं स्नान करने गई थी वापी में, यह बात गलत है। इस बात की जानकारी अधम पद के प्रयोग करने से प्राधान्य ना, देखिए वो चाहती तो अपने प्रेमी के लिए अपना प्रेमी कह सकती थी या कुछ भी उसका नाम ले सकती थी, कुछ भी कह सकती थी। यहाँ उसने अपने प्रेमी के लिए अधम शब्द का प्रयोग किया, जिसमें एक उलाहना है, जिसमें एक शिकायत है, वो अपशब्द का प्रयोग कर रही है, यानी उसको उसको अपने प्रेमी से भी उतना ही उसे भी उतनी ही शिकायत है, तो उससे तो बाद में निपटेगी, तत्काल तो अपनी सखी से निपट रही है और कह रही है कि तू जो ये कह रही है कि तू स्नान करने गई थी वापी में, यह बात गलत है, मैं ऐसा नहीं मानती हूँ। सच्चाई ये है कि तू उस अधम के पास जो हमारा प्रेमी है और जो बेवफा कहा जाए आज की भाषा में, में उस उस बेवफा के पास गई गई थी और ये अपराध तुमने किया है, लेकिन तुम्हारे साथ साथ उसने भी किया है, क्योंकि उसके लिए वो अधम शब्द का प्रयोग कर रही है, तो वो भी अपराधी हुआ इस प्रकरण में। ये बात व्यंजित हो, होती है। तो अब इतनी सारी व्यंजना, इतनी व्यंजना के साथ यह काव्य उत्तम काव्य की कोटि में आता है। यह मम्मटाचार्य स्थापित करना चाहते हैं और है भी, इसलिए यह उत्तम काव्य की श्रेणी में इसको रखा जा सकता है। तो ये है ध्वनि काव्य का पहला उदाहरण जो कि उत्तम काव्य है। ऐसे ही काव्य कहते हैं ना कि अगर ध्वनि न हो तो फिर बात ही क्या, फिर काव्य का क्या मतलब है बनेगा। वो कहते हैं कवियों के बारे में, यानेव शब्दान वयमालपामः यानेव चार्थान वयमुल्लिखामः तैरेव विन्यास विशेष रम्यैः सम्मोहयन्ते कवयो जगन्ते। आकर्षण तभी बनेगा ना जब जब आप उसमें चमत्कार करेंगे। तो चमत्कार तो कवि की अपनी विशेषता होती है, नहीं तो जिन शब्दों का प्रयोग हम करते हैं, यानेव शब्दाम शब्दान वयमालपामः, जिन शब्दों का आलाप हम करते हैं, जिन अर्थों का उल्लेख हम करते हैं, उन्हीं शब्दों का उच्चार प्रयोग करके, उन्हीं अर्थों का उपयोग करके विन्यास विशेष रम, ध्यान रखिए, तैरेव विन्यास विशेष रम्य ही, उस उन्हीं शब्दों के, उन्हीं शब्दों के और उन्हीं अर्थों के विशेष रचना, विशेष और सुंदर रचना, ठीक है, विन्यास विशेष और रम्य, तो विशेष रचना और रम्य रचना, उन विशेष और विशेष और सुंदर रचना के द्वारा कवि लोग लोक को, जगत को सम्मोहित कर देते हैं। तो कहना यह है कि अगर ध्वनि काव्य न हो तो विशेष रचना बनेगी कैसे? इसी को अलग अलग नाम दिया गया है, वक्रोक्ति है, रीति वगैरह में आता है, तो उसकी चर्चा यहाँ तो ध्वनि की बात है। तो ध्वनि जो है इस तरह से प्रधान जिस काव्य में है वही काव्य उत्तम काव्य कहा जाता है। अब आते हैं मध्यम काव्य, मध्यम काव्य पर आते हैं। तो मध्यम काव्य में मध्यम काव्य को गुणीभूत व्यंग्य काव्य कहा जाता है, ठीक है, गुणीभूत व्यंग्य काव्य। उसके लिए कहते हैं अतादृशी गुणीभूत व्यंग्यम व्यंग्य तो मध्यमम।
अतादृशी, यानी पहले जो कहा गया है वैसा नहीं, अतादृशी। यानी वहाँ तो व्यंग्यार्थ अतिशायी है तो आपने उत्तम काव्य कहा काव्य कहा, यानी व्यंग्यार्थ जहाँ अतिशायी हो, वो नहीं। जहाँ पर व्यंग्यार्थ अतिशायी न हो तो तब क्या हो? तो कह रहे हैं गुणीभूत व्यंग्यम, जिसमें व्यंग्य गौण गौण हो गया हो। ध्यान रखिए, गौण होने का मतलब होता है सेकेंडरी होना, ठीक है? यानी दूसरे प्रथम नंबर नहीं। अब प्रथम नंबर के लिए गुण शब्द का प्रयोग क्यों किया गया, वो भी जानना चाहिए हम लोगों को। आप जानते हैं गुण शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं। गुण तो एक मानव धर्म जो है, ठीक है, सॉरी, मानव का जो स्वभाव है, जो चरित्र है, वो उसका गुण है, उसमें रहता है। और एक गुण होता है प्रत्यंचा को भी गुण कहा जाता है, रस्सी को भी गुण कहा जाता है, ठीक है। इन सब में जो गुण कहा गया, आप देखेंगे कि रस्सी में तो देखेंगे कि व्याकरण में भी गुण आता है, ध्यान रखिए वो भी आता है। तो रस्सी में अगर गुण की बात करें, रस्सी को गुण कहा जाता है, तो क्यों कहा जाता है? तो कहते हैं कि बहुत सारे घासों को जोड़ करके, उसको बिन करके एक रस्सी बनाई जाती है। तो बहुत सारे बहुत सारे घासें एक साथ जुड़ करके, तो बहुत सारी घासों का अपना अस्तित्व उसमें मिट जाता है और एक नई चीज़ का निर्माण होता है जिसको हम रस्सी कहते हैं। प्रत्यंचा भी उसी तरह से, क्योंकि वो रस्सी कहीं कहीं बनी रहती है, इसलिए प्रत्यंचा को भी गुण कहा जाता है। मानव स्वभाव भी आत्मा का धर्म होता है। मानव स्वभाव में, मानव के जीवन में उसका गुण जो है उसके आत्मा के साथ एकदम मिला रहता है। और व्याकरण शास्त्र में भी अदय गुण कहा गया है, तो उसमें भी दो स्वर मिलकर के एक स्वर बनाते हैं, इसलिए गुण हो गया रस्सी की तरह, ठीक है। मानव स्वभाव में जो गुण होता है वह हमेशा गुण जो है आत्मा के आश्रित रहता है। मान लीजिए आत्मा ही नहीं रहेगा तो गुण रहेगा कहाँ, ठीक है, यानी उसके अधीन रहता है। मुख्य या प्रधान के हमेशा जो अधीन रहे उसको गुण कहा जाता है। ठीक वैसे ही जैसे आत्मा के अधीन उसके स्वभाव होते हैं, ठीक है। पहले आत्मा, बाद में ना उसका स्वभाव जो भी बनता है वो बनेगा। आत्मा से ऊपर गुण का नहीं हो सकता है। इसलिए गुणीभूत का मतलब होता है जो अवर हो जाए, यानी जो निम्न दूसरे नंबर पे आ जाए, उसको हम गुणीभूत कहते हैं, ठीक है। तो मध्यम प्रकार का काव्य उस वह होता है जिसमें व्यंग्यार्थ गौण हो जाए, ठीक है। तो जब जहां व्यंग्यार्थ गौण हो जाएगा वो तो पहले जैसा तो नहीं रहा, इसलिए उसके लिए कहा उन्होंने अतादृशी। अतादृशी का मतलब पहले जैसा है वैसा नहीं, जिसमें वहां तो अतिशयी है व्यंग्यार्थ, यहां पर अतिशयी न होते हुए गौण हो जाए, दब जाए, छिप जाए, अथवा तो उसका प्रकाशन न हो, उस वो, वो चमत्कारी न हो, ऐसे काव्य में जिसमें व्यंग्य जो है चमत्कारी नहीं है, अर्थात व्यंग्य गौण हो गया हो, उस काव्य को मध्यम प्रकार का काव्य कहा जाता है। ये बात है गुणीभूत व्यंग्य। आप जानते हैं गुणीभूत व्यंग्य के लिए अलग चैप्टर ही बनाया है मम्मटाचार्य ने।
तो चलें आगे। अब इसके लिए अतादृशी वाच्यात लिखा ना, और मतलब वाच्यात अनतिशायिनी लिखा ना, कि यानी वाच्य की अपेक्षा, यानी वाच्यार्थ की अपेक्षा जो अतिशायी न हो उसके लिए उन्होंने अतादृशी शब्द का प्रयोग किया है। और बात स्पष्ट है, बहुत व्याख्या करने की जरूरत नहीं है, तो सीधे हम उदाहरण में आ जाते हैं। कह रहे हैं कि ग्राम तरुणम तरुण्या नव मंजुल मंजरी सनाथ करम पश्यन्त्या भवति मुहुर नितराम मलिना मुखच्छाया। ठीक है, प्रेमी प्रेमिका है, तय किया होगा कि चलो तुम आना, हम वहाँ मिलेंगे। ये प्रेमी जो है चला गया, प्रेमिका के वहाँ कोई आ गया होगा मेहमान वगैरह, जिसकी वजह से वो न निकल पाई। तो वो राह देखते देखते देखा कि अब तो नहीं आएगी, तो वो चल पड़ा। अब हाथ में वही क्या है, नव मन, नव मंजुल मंजरी अपने हाथ में लेकर के, अपने अपने हाथ में लेकर के चला आ रहा है और उसके घर के पास से ही गुजर रहा था कि वो देखे कि हम गए थे और राह देखे तुम नहीं आई तो हम जा रहे हैं वापस। तो अब उस ग्राम तरुण को, ऐसे ग्राम तरुण जिसने अपने हाथ में नव मंजुल मंजरी लिए हुए है, ऐसे उस तरुण को पश्यन्त्या देखती हुई, ठीक है, ये सस्यंत है वो ध्यान रखिएगा, देखती हुई तरुण्याह तरुणी के, तरुणी के, तरुणी की मुख छाया, मुख की छाया यानी मुख की कांति, मुहुः बार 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 बार, हाँ पश्यन्त्या मुहुर मुहुर नितराम है ना, यानी बार बार और अत्यंत देखती हुई उस उस तरुणी की मुख की छाया मलिना भवती, मलिन हो रही है। अब ध्यान रखिए, मुहु और नितराम है ना, ये अव्यय क्रिया विशेषण है, क्रिया विशेषण है और मुहुर यानी बार बार, तो वो बार बार देख रही है और जितना देख रही है उतना ही उसके मुख की कांति, मुख की छाया मलिन हो रही है। ये कभी करना चाहता है। तो अब आप देखेंगे कि इसमें बात तो है, व्यंग्यार्थ तो है। व्यंग्यार्थ ये है कि वो गुजर रहा है तो ये सूचित कर रहा है कि मैं गया था लेकिन तुम नहीं आई तो हताश होकर के मैं अब वापस जा रहा हूँ। अब यहाँ से इसलिए जा रहा हूँ कि ताकि तुम जान लो कि मैं वहाँ था। तो ये सब सारी चीज़ें व्यंग्यार्थ हैं, लेकिन इस व्यंग्यार्थ से भी अधिक उसके मुख की कांति के मलिन होने की घटना या मलिन होने का जो वर्णन है वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। चमत्कार हो, चमत्कारी होने का मतलब अच्छा लग रहा है लोगों को, वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और तुम नहीं आई, मैं राह देखा वगैरह वगैरह जो व्यंग्यार्थ हैं वो व्यंग्यार्थ तो दब जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ वो कह रहे हैं कि अत्र मंजुल लता गृहे दत्त संकेता न आगता इति व्यंग्यम, है ना, कि ये सब सारी चीज़ें भाई मंजुल लता गृह में तुमने संकेत किया था आने का, कहा था, लेकिन आई नहीं, ये बातें यहाँ व्यंग्य हैं लेकिन गौण हो जाती हैं, दब जाती हैं। और उसकी अपेक्षा तदपेक्षया वाच्या वाच्यस्य एव चमत्कारित्वात्, वाच्य की ही चमत्कारिता बन जाती है कि उसकी मुख की कांति जो है बार बार मलिन हो रही है, क्योंकि बार बार देख रही है तो उसी तरह से उसके मुख की कांति जो है अब वो बेचारी निराश थी, मतलब मजबूर थी, बाध्य थी, इसलिए नहीं गई। ऐसा नहीं था कि उसको धोखा देना था, उसका इरादा धोखा देने का था, ऐसा नहीं था, लेकिन उसकी मजबूरी थी इसलिए नहीं जाए। कांति की, मुख की कांति छा मलिन होने का ये कारण है, ये ये भी उसकी, उससे व्यंजना निकलती है। नहीं तो क्या क्यों होगा अगर उसको धोखा देना होता तो, तो, तो देखती भी नहीं, वो तो फिर घर में जाके छुप जाती, तो तुम जाओ या कुछ भी करो, उससे हमको क्या मतलब, हम तो अपने घर में बैठे हुए हैं। अगर धोखा देना होता तो वो ये करती, लेकिन ऐसा नहीं कर रही है, वो भी बार बार देख रही है, तो बार बार देख रही है और उसका चेहरा मुरझा जा रहा है। इस बात से यह व्यंजित होता है कि वह बेवफा नहीं है, उसको भी जाना था, लेकिन घर की मजबूरियों की वजह से, घर घर की बाध्यताओं की वजह से वो नहीं जा सकी। तो कभी इतनी सारी बातें भी, ये भी व्यंजित है उसमें, ये भी उसमें से व्यंग्य है, हमें इस बात को भी पढ़ना चाहिए। लेकिन इन सब इन सब व्यंजनाओं के बावजूद उसके मुख की कांति का, यानी उसके मुख का मुरझाना ज़्यादा अच्छा लग रहा है पाठकों को और सहृदयों को, इसलिए यहाँ पर गुणीभूत व्यंग्य काव्य की स्थिति बनती है और इसलिए यह मध्यम काव्य की श्रेणी में आता है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि ये बात स्पष्ट हो गई होगी। आप लोगों को जिज्ञासा होगी तो हमें ज़रूर पूछेंगे, बताएंगे आप लोग। अब हम आगे चलेंगे। तीसरे प्रकार का काव्य, तीसरे प्रकार का काव्य है चित्र काव्य या अधम काव्य, अवर काव्य। इन्होंने अवर कहा है, पर हाँ उसको हम अधम कहते हैं। तो उसके लिए कहते हैं कि शब्द चित्रम वाच्य चित्रम अव्यंग्यम तु अवरम स्मृतम। ठीक है, यानी शब्द चित्र और वाच्य चित्र, ये दो हो गए। चित्र काव्य में दो प्रकार के काव्य हुए, शब्द चित्र काव्य और अर्थ चित्र काव्य। और जिसमें व्यंजना ना हो, अव्यंग्यम, व्यंजना भी नहीं होना चाहिए, वह अवर प्रकार का यानी अधम प्रकार का काव्य है, यह बात उन्होंने कही है।
तो अब ये उन्होंने कहा तो दिया, लेकिन व्याख्या में मम्मटाचार्य बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि भाई जब ये ठीक है कि उसमें व्यंजना नहीं है, ठीक है, व्यंजना नहीं है तो चित्रकाव्य और अर्थकाव्य तो है, पर व्यंजना नहीं है, लेकिन गुण और अलंकार तो हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि गुणहीन है, गुण रहित है और अलंकार रहित है, ऐसा नहीं है। गुण रहेगा, रहना चाहिए उसमें और है भी, और अलंकार भी उसमें है। चित्रकाव्य का मतलब ये नहीं हो कि गुण गुण रहित हो जाए और अलंकार रहित हो जाए। केवल व्यंग्य रहित होने की वजह से उसको चित्रकाव्य कहा जाता है और केवल व्यंग्य नहीं होने की वजह से उसको अवर काव्य कहा जाता है, आधम काव्य कहा जाता है। ये हमें समझना है, यह हमें समझना चाहिए। अब इसमें भी इसमें भी उन्होंने अव्यंग्यम के लिए भी उन्होंने स्पष्टता कर दिया है कि अव्यंग्यम इति स्फुट प्रतीयमानार्थ रहितम। देखिए, वहां पर अनलंकृति में स्फुटालंकार भी रहे कहा, यहाँ पर अव्यंग्य के लिए भी फिर वही बात ला दी। ठीक है, ईषद अर्थ में स्फुट प्रतीयमानार्थ रहित। बात यह है कि जो उन्होंने उदाहरण दिया है उस उदाहरण में भी आपको व्यंजना तो दिख जाएगी, पर एक बात और है, मैंने शुरू में ही मैंने कहा, देखिए व्यंग्य काव्य का मतलब ये होता है कि जिस काव्य की आप रचना करते हैं उस काव्य की, उस काव्य में जो ध्वनि है, जो व्यंग्यार्थ है, वह व्यंग्यार्थ क्रियाकारी होना चाहिए। अगर उस काव्य के किसी अंश में व्यंग्यार्थ आता है, यानी व्यंग्यार्थ व्यंजना निकलती है या व्यंग्यार्थ प्राप्त होता है और वह क्रियाकारी नहीं है, तो वो उसमें उस ध्वनि की या उस व्यंग्यार्थ की प्रधानता नहीं होने की वजह से वह चमत्कारी या उसको ध्वनि काव्य भी एक बार कहना कठिन है। ये जो उन्होंने उदाहरण दिया इसमें व्यंग्यार्थ हैं, बहुत सारे, बहुत सारी जगहों पर व्यंग्यार्थ हैं, मैं बताऊंगा अभी। लेकिन अब चूंकि वो व्यंग्यार्थ क्रियाकारी नहीं है इसलिए व्यंग्य काव्य नहीं है ये, इसीलिए उन्होंने कहा कि स्फुट प्रतीयमानार्थ रहितम तो है, तो इस अर्थ में उसका, इस रूप में उसका अर्थ लेना है। इसलिए जब आप समझ रहे हैं तो जानते हैं, मैंने शुरू में भी बताया था कि मम्मटाचार्य पर अड़तालीस टीकाएं लिखी गई हैं, तो यूं ही तो नहीं लिखी गई हैं ना, कुछ तो होगा। अब वो ये सब है कि उनके शब्दों का अर्थ आप वो जो जैसा चाहते हैं वैसा समझिए, अदरवाइज आप गलती कर देंगे कर देंगे। तो सबसे पहले वो उदाहरण दे रहे हैं अर्थ चित्र का, सॉरी शब्द चित्र काव्य का। अब शब्द चित्र काव्य में उन्होंने जिस श्लोक का चयन किया है, क्या बताएं।
ये <clears throat> कहाँ से लिया गया है ये पता नहीं है, लेकिन पढ़ें इसको, पहले तो पढ़ ही लें, उसके बाद अर्थ करते रहेंगे। स्वच्छ स्वच्छंदोच्छलत अच्छ कच्छ कुहर छातेतराम्बुच्छटा मूर्छन मोह महर्षि विहित स्नानाह्निका नाय वह विद्यात उद्यत उदार दर्दुरदरी दीर्घ दीर्घा दरिद्र द्रुम द्रोहो द्रोहोद्रेक महोर्मि मेदुर मदा मंदाकिनी मंदताम। अब देखिए, आप कहेंगे अलंकार नहीं, कैसे अलंकार नहीं है? कितने सारे अनुप्रास अलंकार हो गए। ठीक है, तो अनुप्रास अलंकार तो हुआ, तो ना एक अलंकार तो होना चाहिए ना, है बहुत सारे। स्वच्छ छ में छ छ छ छ है, आ गया। मूर्छ महर्षि में अहनिक अहनिक अहनाय में अनु, अनुप्रास हुआ। विद्यात उद्यत उदार, उद्यत फिर उदार दर्दुर दरी, फिर दीर्घ अदरिद्र द्रुम, ठीक है, द्रोहोद्रेक महोर्मि मेदुर मदा, कितना सारा र है, कितना सारा द है, ये सब है ही ना, तो अलंकार तो हो ही गया वो। तो अलंकार विरह तो है नहीं यहाँ, और गुण भी नहीं, गुण भी है इसमें। देखिए छ छ छ में जो है, और लंबा समास है। देखिए, स्वच्छ स्वच्छंदोच्छलत अच्छ कच्छ कुहर छातेतराम्बुच्छटा मूर्छन मोह महर्षि हर्ष विहित स्नानाहनिका नाय, इतना लंबा यानी दो लाइन का शब्द, यानी श्लोक के दो पाद तो एक ही शब्द से बन रहे हैं। ठीक है, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इतना लंबा शब्द एक अव्यय है, अव्यय के रूप में प्रयुक्त हुआ है। वाह, हम बताएंगे अव्यय, अव्यय उसमें किस तरह से अव्यय है ये हम आपको बताएंगे। समय धीरे धीमे धीमे होता जा रहा है, मुझे लगता है कि मुझे इसकी पूरी व्याख्या तो कल ही करनी पड़ेगी, लेकिन थोड़ा देख लेते हैं। वैसे वैसे कह रहे हैं कि अहनाय वह भिद्यात उद्यत उदार दर्दरी दीर्घा दीर्घा दरिद्र द्रुम द्रोहोद्रेग महोर्मि मेदुर मदा मंदाकिनी मंदता। इसमें एक बहुत छोटा सा एक ही वाक्य है, ये, ये पूरे श्लोक का एक ही वाक्य बनेगा, और उस एक वाक्य का <clears throat> ए, एक वाक्य में क्रियापद, मुख्य क्रियापद, आप जानते हैं ना, एक तिंग वाक्यम, भाई एक क्रियापद है इसलिए एक वाक्य बनेगा, तो इसमें एक ही क्रियापद है और वह क्रियापद है विद्यात। ठीक है, नष्ट करे, विद्यात का मतलब तोड़े अथवा नष्ट करे, इस क्रिया मतलब ये, ये क्रिया है नष्ट करे। ये नष्ट करने का काम कौन करना, किसको करना है, तो करे मंदाकिनी, मंदाकिनी करे यानी गंगा, गंगा विद्यात यानी नष्ट करे, किसको, तो मंदता को। अब मंदता में क्या है, मंदता बहुत सारे अर्थ हैं। मंदता में पाप भी आ गया, आपकी जड़ता भी आ गई, आपके बहुत बहुत सारे अर्थ हैं। अब इसमें तो उन्होंने कितने कितने सारे अर्थ दिए हैं, ठीक है। तो वो आपके पा, पाप को नष्ट करे, आपकी मंदता को नष्ट करे वगैरह। अब चले आगे, मंदाकिनी मंदतांग भिद्यात, इतनी सी बात है। मंदाकिनी यानी गंगा आपकी, हाँ किसकी, तो वह, ठीक है, युष्माकम, तो आपकी मंदता के को वो नष्ट करे मंदाकिनी। और मंदाकिनी कैसी, तो पहला उदाहरण उद्यत उदार दरुदरी मंदाकिनी, वह मंदताम विद्यात, करें ना इस तरह से थोड़ा। उसके बाद कहते हैं दीर्घा दरिद्र द्रुम द्रोहो द्रेक मेदुर मदा, दो ही विशेषण है मंदाकिनी के, यानी उद्यत यानी दिखाई पड़ने वाले, दिखाई पड़ते हुए, उदार यानी बड़े बड़े, दरदुर यानी मेढक, और दरी यानी कुहर वाली, यानी ऐसी मंदाकिनी जिसके कुहर में यानी किनारे में कंदराओं में बड़े बड़े मेढक दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। ऐसी मंदाकिनी कि जिसके कोने में, कोने में होता है ना कोर जैसे छोटे छोटे होते हैं, उसमें मेढक बैठे रहते हैं, चुपचाप बैठे रहेंगे और वो बड़े बड़े होते हैं। आप जानते हैं ये मेढकों का आकार पानी की उपलब्धता पर निर्भर करता है। हम तो किसान भी हैं तो हमको मालूम है कि तालाब वालाब के किनारे सिंचाई करने के लिए हम लोग गड्ढा खोदते थे, उसमें ढेकचा बनाते थे, ढेकलो कुएं में बनाते बनाते हैं और ढेकचा जो है तालाब के किनारे बनाते हैं। तो वो ढेकचे को खोदने के लिए जब हम खोदते थे तो उसमें मिट्टी के अंदर ये सब चले जाते हैं। नौ महीने तक नमी में, इनको नमी में चाहिए, बिना नमी के जी नहीं सकते हैं, तो नमी में अंदर चले जाते हैं। अब मिट्टी खोदते समय हम लोग को ये सब बड़े बड़े दिखाई पड़ते थे, और यही मेढक जब बारिश आती है तो बाहर निकलते हैं, तो बड़े उसी उसी बड़े आकार में ही निकलते हैं और पीले पीले होते हैं सूर्य की रोशनी के विकरण के कारण या रिएक्शन के कारण, ठीक है। लेकिन गंगा के किनारे वो नौबत नहीं है, क्योंकि गंगा के किनारे तो हमेशा पानी है, तो हमेशा पानी है और खाने पीने की चीज़ें उनको हमेशा मिल जाती हैं, तो इसलिए बड़े बड़े हैं और आप अगर उनके किनारों पर घूमें तो आपको दिखाई भी पड़ जाएंगे। इसलिए उद्यत तो दिखाई पड़ने वाले, उदार यानी बड़े बड़े, दरदुर यानी मेढकों से भरी हुई कंदरा वाली नदी यानी गंगा आपकी, आपके पापों को नष्ट करे, आपके पाप को नष्ट करे, आपकी जड़ता को नष्ट करे, आपकी मंदता को नष्ट करे। फिर है, ठीक है। फिर आगे कह रहे हैं कि दीर्घा, दीर्घ यानी दीर्घ यानी लंबी, और अदरिद्र यानी बड़ी। अदरिद्र का मतलब कि उसे शाखाएं प्रशाखाएं फिर निकली निकले हुए हैं, यानी एक वृक्ष है तो बहुत सारी शाखाएं हैं उसमें, उन शाखाओं में से भी प्रशाखाएं बहुत सारी निकली हुई हैं, इसलिए उसको अदरिद्र कहा जाएगा, यानी भरा पूरा। तो ऊंचे ऊंचे और भरे पूरे द्रुम, ठीक है, उन पेड़ों को द्रोह यानी गिराने से, आप जानते हैं गंगा नदी की जो धारा होती है, आप वहाँ पर वहाँ पर आप जाएंगे हरिद्वार में तो आपको पता चलेगा, और उसकी जो धारा होती है हाथियों को बहा ले जाती है, मनुष्य की तो बात ही छोड़ दीजिए, हाथियों तक को बहा ले जाती है और किनारे के पेड़ों को भी उखाड़ देती है। उसी वही वही बात कह रहे हैं कि ऊंचे ऊंचे और भरे पूरे पेड़ों को उखाड़ने के कारण जो उद्रेक उत्पन्न हुआ, जो जो क्या है तरल तरंग जो उत्पन्न हुई, उसकी तरंगों के उर्मियों से मेदुर मदा यानी अत्यंत मद वाली। अब उस गंगा को कौन रोक सकता है जो पेड़ों को भी उखाड़ ले रही है, तो उसका मद तो बढ़ ही जाएगा ना। तो अत्यधिक मद वाली, अत्यधिक गौर गर्व वाली वह गंगा, वह मंदाकिनी आप सबकी आप सबकी मंदता को दूर करे। इसमें जो पहले वाक्य आ गया, जो पहला है जिसको हमने कहा कि वह अव्यय है, ठीक है, वह अव्यय के रूप में इसलिए है क्योंकि आ, एक साथ समास में उन्होंने कर दिया। कह रहे हैं स्वच्छंद, स्वच्छंद उसका अर्थ कर लेते हैं। फिर उच्छलत यानी उछलते, अच्छ कच्छ, अच्छ यानी स्वच्छ, कच्छ कुहर यानी कच्छ कुहर यानी कंदरा, जो कच्छ यानी किनारा और कुहर यानी कुहरा, किनारे के कुहरे में छात का मतलब होता है दुर्बल, और उसमें इतर जोड़ दिया तो दुर्बल का उल्टा यानी तेज, छातेतर, ठीक है ना, यानी तेज अम्बुज छटा यानी जल धारा, पानी की छटा यानी जल की धारा से मूर्छन मोह महर्षि, ठीक है, यानी मूर्छित, मूर्छित यानी नष्ट, जिनका मोह नष्ट हो रहा हो, ऐसे महर्षियों के हर्षपूर्वक, प्रसन्नतापूर्वक स्नान और अहनिक वगैरह काम किए जाने पूर्वक, अहनाय का मतलब होता है पूर्वक। अभी मैं अपने घर से नहीं बोला हूँ, अभी मैंने मोनियर विलियम डिक्शनरी में उसको रिफर किया। अहन शब्द जो है वह चतुर्थ्यंत हो करके अहनाय जब बनता है तो वो इंड अव्यय होता है, और उसको इन्होंने इसके साथ जोड़ दिया है, तो जिसका अर्थ होता है पूर्वक, तो इसलिए उन्होंने जोड़ दिया। अब फिर से देखिए, स्वच्छ स्वच्छंद यानी स्वच्छंदता पूर्वक उछलती हुई, अच्छ कच्छ कुहर यानी स्वच्छ किनारे के कुहरों में तेज जल की धाराओं के कारण मोह जिनका मोह मूर्छित हो हो रहा है यानी नष्ट हो रहा है, ऐसे महर्षियों के द्वारा हर्षपूर्वक स्नान और संध्याकालीन पूजा पाठ आदि जो किया जा रहा है, ऐसे क्रिय किए जाने पूर्वक पूर्वक वो मंदाकिनी, ऐसी मंदाकिनी जो हमने बता दिया, ऐसी मंदाकिनी आप सबकी मंदता को दूर करे। तो इस तरह से आज यहाँ बात हमको पूरी करनी पड़ेगी। हम चाहेंगे कि आप लोगों को और जिज्ञासा हो तो इसमें पूछेंगे, लेकिन अर्थ चित्र की बात अब हम कल करेंगे, क्योंकि अब समय पूरा होने वाला है। तो बस अब आज इतना ही रखेंगे। ठीक है, तो आज क्योंकि अब ज़्यादा समय लग जाएगा, तो इसलिए आज ओम शांति शांति शांति। सभी लोगों को फिर से प्रणाम, धन्यवाद।